तो गाइस ठंडे के मौसम में किसको नहीं पसंद है हर तरह से पिठा या वगैरह कुछ चीज़ें खाना। तो देखिए ये बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार, कितना सॉफ्ट सॉफ्ट हो गया है ये मेरा स्टीम केक। देखिए इतना स्वादिष्ट है इसको खाने में, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है।
तो गाइस आप लोगों को भी गर्मा गर्म इसी तरह से पॉपकॉर्न खाना है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हम लोग सिनेमा हॉल में जाते हैं तो वहाँ में दस रुपया का पॉपकॉर्न ही कितना मिलते हैं, सिक्सटी सेवेंटी करके, लेकिन घर में बना सकते हैं आप लोग ठीक उसी तरह से टेस्टी, उसी तरह से।
से मज़ेदार। तो गाइस स्टीम केक बनाने के लिए पहले मुझे चाहिए चावल का फ्लोर, जो चावल को आधा घंटा मैंने भिगाया, भिगा करके ले लिया। और उसके बाद चाहिए गुड़ और नारियल, तो और किशमिश, काजू, ये सब ऑप्शनल है, दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते हैं। और मुझे उतना अच्छा नहीं लगता, मैंने नहीं दिया, मैं सिर्फ नारियल और गुड़ से बनाऊंगी। तो मैंने ये राइस का जो फ्लोर है उसको पाउडर बना लिया। देखिए इस टाइप का होना चाहिए बिल्कुल। तो इसको मैंने थोड़ा सा आधा घंटा के लिए भिगाया था, भिगा करके ग्राइंडर में ग्राइंड करके ले लिया। मैंने पहले भी दिखाया हुआ है कैसे मैं आटा निकालती हूँ, तो देखिए आज नहीं दिखा हो पाया मेरा। तो इस, इस तरह से छाननी से छान लेना पड़ेगा इसको, थोड़ा नमक और चीनी मिला करके, थोड़ा पानी देके, हल्का थोड़ा सा दो चम्मच पानी देके इस छन्नी से छान लेना चाहिए इसको, ताकि अच्छा हो जाए मिलाने में। और इस, इसमें मैंने नारियल और गुड़ मिला लिया बाटी में थोड़ा सा, और यहाँ पर रॉ नारियल है और गुड़ दे दिया। तो किशमिश वगैरह आप लोग दे सकते हैं, वो सब ऑप्शनल है, तो मैंने नहीं दिया किशमिश वगैरह, मुझे इसे अच्छा लगता है। तो आप लोगों को इस तरह से बाटी लेना पड़ेगा, थोड़ा छोटा टाइप का बाटी होने से अच्छा होता है। तो इस बाटी में हल्के हाथ से ये पाउडर देना है, थोड़ा हल्का हल्का करके पाउडर देना। उसके बीच में ये गुड़ और नारियल जो मिक्स करके रखा मैंने, तो इसको दे दूंगी स्टफिंग मिडिल में। और इसके ऊपर तो इस तरह से मैं गुड़ दे रही, इसके ऊपर थोड़ा हल्का और भी पाउडर दे दूंगी मैं, जो राइस का फ्लोर होता है वो दे दूंगी। देखिए बिल्कुल इस तरह हल्के हाथ से प्रेस करना है इसको, ज़्यादा प्रेस मत करना। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से, तो ये मेरा हो गया है।
तो इसी तरह से आ, फिल करना पड़ेगा इस बाटी को और इस तरह से एक कपड़ा देना पड़ेगा, पतला हल्का भीगा करके मैंने ले लिया। तो इस कपड़े से इसको मोड़ देना है, ढक के अच्छी तरह ढक देना है। तो ये मेरा स्टीम देने के लिए बिल्कुल रेडी है। ये मैंने एक भगोना लिया है, तो इसमें पानी दिया मैंने, आधा बर्तन पानी दे डाला उसमें और इसकी ऊपर में ये फॉयल पेपर है, तो पेपर से मैं चारों ओर मोड़ दिया और होल रखा है मिडिल में, ताकि मिडिल से भाप निकले। बहुत ही इजी हो जाता है इस तरह से बनाने में। तो इसके ऊपर मैं ये दे दूँगी, देखिए धीरे से देना और हल्के अच्छे मतलब कांटा चम्मच की मदद से मैं इसको थोड़ा निकाल लूँगी, बाटी को निकाल लूँगी मैं। देखिए धीरे से निकालना। तो देखिए बहुत ही जल्दी बहुत ही टेस्टी बनती है ये भाप का पीठा जो होता है। तो मैं ढक्कन लगाऊंगी इसका ऊपर, ताकि इसका भाप जो है, स्टीम जो है वो ना निकले बाहर से। दो मिनट के लिए लगाया मैंने। दो मिनट के बाद देखिए मेरा हो गया है ये स्टीम जो केक है। <clears throat> तो बहुत ही सावधानी से इसको उठाना पड़ेगा इस तरह से, और मैं इसको निकाल लूँगी। वाओ, कितना सुंदर हो गया है, बहुत ही सॉफ्ट और मज़ेदार स्टीम का केक। <clears throat> देखिए तो इसी तरह से मैं हर एक स्टीम केक को बना लूँगी और बहुत सावधानी से इसको उठा लूँगी, हाथ में ना लगे आप लोगों का स्टीम। <clears throat> तो बहुत ही सावधानी से उठाइएगा। तो इसी तरह से आ, मैं सबको बना के रखूँगी। तो देखिए कितना सुंदर हो गया है मेरा स्टीम का जो केक है, मज़े मज़ेदार। तो आप लोग भी बनाइए गाइस और लाइक शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। टेस्टी टेस्टी स्टीम केक। तो चलिए तो गाइस आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करना। इसको विंटर में बहुत ही मज़ेदार होता है ये, तो हर एक लोग इसको खा सकते हैं। देखिए मेरा ये बिल्कुल बनके रेडी है। और एक बात कहना चाहूँगी मैं गाइस, जो हम लोग क्या होता है सीजन के टाइम में बहुत सारा धनिया के पत्ता जो होता है, करिएंडर लीफ, इसको हम लोग खरीद के ले आते हैं, लेकिन लाने के बाद ख़राब हो जाता है, कहीं गीला हो जाता है। तो क्या करना है, अगर आपका पास टाइम नहीं है, बहुत ही जल्दी जाना है, रखना है इसको, लेकिन ख़राब भी नहीं हो, तो एक काम कीजिएगा, ये एक पेपर लेना है आपको, सिर्फ़ सिर्फ़ एक पेपर लेना है इस तरह से और इसको फोल्ड करके प्लास्टिक से इसको पैकेट में अच्छी तरह से जो इसका कीना निकाले। थोड़ा ढीला रखना पड़ेगा प्लास्टिक को, ढीला रख के फ्रिज में रखना है बस। तो कितना सुंदर करके एक हफ़्ते, ये मेरा एक हफ्ता का पत्ता है। तो मैंने इसी तरह से रखा है। मेरा पास उतना टाइम नहीं होता जो इसको मैं अच्छी तरह से रखूँ, बहुत ही संभाल करके रखूँ। तो मुझे जल्दी जल्दी होना है कभी कभी जल्दी जल्दी रखना है तो मैं इसी तरह से फ्रिज में रख लेती हूँ। बहुत ही दो हफ्ता आराम से चल जाता है, बहुत ही अच्छी तरह से। तो पॉपकॉर्न बनाने के लिए पहले हमको चाहिए कॉर्न और ये है प्रेशर कुकर जो मैंने इसकी सीटी खुल के रखी है। ऐसे भी कढ़ाई में भी बना सकते हैं हम लोग, लेकिन उतना अच्छा नहीं लगता मुझे। मुझे ये कुकर में ही बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही इजी हो जाता है। तो कुकर मेरा गर्म हो चुका है तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ बटर। लगभग दो चम्मच बटर है। बटर मैंने गर्म होने के लिए रखा मीडियम फ्लेम पे। थोड़ा गर्म हो चुका है बटर। और ये है कॉर्न जो हम लोग खरीदते हैं, बड़ा भी पैकेट आता है, ये थर्टी रुपया में ख़रीदा। ये है, यहाँ पर और भी था, बहुत ज़्यादा था, लेकिन मेरा बहुत बार बनाया मैंने तो आज सोचा मैंने वीडियो बनाकर दे दूँ तो आज याद आ गया। तो मैंने आ, मेरा ये बटर जो है वो गर्म हो रहा है तो यहाँ पर मैं थोड़ा थोड़ा करके कॉर्न डालूँगी। थोड़ा थोड़ा मतलब एक बार ही डालूँगी। दो चम्मच जैसा कॉर्न डालूँगी और स्वाद के अनुसार यहाँ पर नमक डालूँगी एक चम्मच। नमक आप लोग बाद में भी डाल सकते हो भूनने के बाद। और डालूँगी मैं कश्मीरी लाल मिर्ची। हल्का लाल मिर्ची डालने के बाद तुरंत ही देना, नहीं तो जल जाएगा, काला पड़ जाएगा नहीं तो। तो मेरा हो गया। तो मैंने पॉप कॉर्न डाला यहाँ पर। थोड़ा हल्का भूनूँगी पहले इस तरह से। तो अब मैं जो आवाज़ आई जाएगी ना एक दो के चटकने के आवाज़ आ जाएगी तब मैं इसको ढक दूँगी, नहीं तो मुंह पर चटकेगी और गरम तेल आ जाएगी तो बहुत ही आँखों में भी आ सकते हैं। बहुत ही संभाल करके ये भुनना पड़ेगा। तो सीटी का मैंने तो सीटी खोल के रखा था पहले ही और ढक्कन ऊपर से मैंने दे दिया। ऐसे डरने का कोई वजह नहीं है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही अच्छी तरह हो जाएगी। तो जब ये नीचे से चटकने के आवाज़ बंद हो जाएगी तब तुरंत ही इसको निकाल लेना।
तो ये मिडिल में मैं हिला दूँगी थोड़ा सा और इसके तुरंत ही मैं निकाल लूँगी। देखिए कितना सुंदर खिली खिली पॉपकॉर्न हो गया है गर्मा गर्म मज़ेदार, बच्चे को भी बहुत ही पसंद है। तो आप लोग भी बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिए, दो मिनट में हो जाता है। तो गाइस बाय बाय, खुश रहिए।